असलाम अलेकूम प्यारे बच्चो आप लोग जानते हो गुजिश्ता तिन चार दिनों से हम लोग आठमी की उर्दू की किताब से उर्दू कवायत ये सिलसिला जारी रखे हैं उसमें हम लोग बहुत सारी चीजे पढ़ चुके हैं कल हम लोग मरातुन नजीर और तजाद ये पढ़े थी बच्चो आज हम देखेंगे हुरूफ कमरी और हुरूफ शमसी बहुत ही आसान है बस उसे सुनकर याद रखना है लब्जो कमर से बना है कमरी यानि कमर यानि चान और लब्जो शमस से बना है शमसी शमसे यानि सूरच आप लोग गौर करेंगे, बहुत सारे ऐसे अलफाद है, जो हम लोग पढ़ते हैं, तो उसमें अलीफ लाम तो लिखा होता है, लेकिन जब हम पढ़ते हैं, उसे अदा भी करते हैं, और कुछ लफ़ ऐसे हैं, जिसमें अलीफ लाम लिखा होता है, लेकिन उसको अदा नहीं कर करते हैं जैसे मैं यहां चंद लफ़ पढ़ रहा हूं गौर से सुनेंगे जैसे अब्दुलमाजित अबुलकलाम इबुनुल्वक्त यह ऐसे अलफाज है जिसमें अलीफ लाम की आवाज अदा हो रही है और जब हम लिखेंगे तब अलीफ लाम लिखा भी जाएंगा तो ऐसे अलफाज जिसमें अलीफ लाम की आवाज अदा होती है उसे कहते हैं हुरूफ कम्री ठीक है बच्चों अब यहां देखेंगे उर्दु के जो हुरूफ तहजी हैं तक्रीबन अठाइस उसमें से जो शुरू के चौदा हर्फ हैं अलीफ बे जीम हे खे आइन गैं फे काफ का यह सारे हुरूफ क्या है? हुरूफ कम्री हैं अर शुर भाकी के हुरूफ है वहुरूफ शमसी है अब हुरूफ शमसी के मैं कुछ लबजे हूप पढ़ एक हुरूआ उ यह सारे अल्फाद जिमा यह क्या है? हुरूफ शम्सी के हैं इसमें अभी अलिफ लाम लिखा हुआ है लेकिन जब हम पढ़ते हैं अदा करते हैं तो अलिफ लाम की आवाज नहीं आती जैसे अब्दुर्रशीद अलिफ लाम की आवाज आई? नहीं अब मैं बोलूँगा अब्दुलजीज यहां अलिफ लाम की आवाज आ रही है तो अब्दुलजीज, अब्दुलमजीद, अब्दुललतीफ, अब्दुलमाजीद, अब्दुल्हमीज यह सारे क्या हैं? हुरूफ कम्री के लफ़े हैं और हुरूफ शमसी के अब्दुर्रशीद, खलीकुज़मा, समसुज़ज़ः ये सारे के हैं हुरूफ शम्सी ये बच्चों समझ गया गया ना जिस लबद में अलीफ लाम की आवाद अदा होती है वो हुरूफ कम्री है और जहां अलीफ लाम की आवाद अदा नहीं होती वो हुरूफ शमसी हैं तो बच्चो आप लोग को किताब में से हुरूफ कमरी और हुरूफ शमसी के लखजों धूड़ना है और उसे लिखना है ठीक है? मुझे उमीद है आप लोग को समझ में आया होगा और आप बिलकुल लिखेंगे भी बच्चो ठीक है? अल्लाफ आपिस